Hey guys welcome back to KaurTrend कैसे हो आप सब? सो गाइस आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Indian wedding guest makeup look. अगर आपको ये लुक अच्छी लगे प्लीज़ वीडियो को like जरूर कर देना। मेरे चैनल पे नहीं हो तो please subscribe to my channel and साथ ही बेल आइकन को भी हिट करना ताकि आपको मेरे न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। एंड गाइज मैं जो भी प्रोडक्ट यूज़ करूँगी वो मैंने Purplle से बाय किए हैं। Purplle का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। सो, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। And guys video fast mode में होगी, ठीक है। सो, सबसे पहले गाइज मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ बायोटिक का मॉर्निंग नेक्टर मॉइस्चराइजर। इसका फुल रिव्यू मेरे चैनल पे अपलोडेड है, अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो आप चेकआउट कर सकते हैं। बहुत ही सही वाला मॉइस्चराइजर है, अगर आप बिगनर हो तो भी आपके लिए बहुत ही सही वाला ये मॉइस्चराइजर है, ठीक है। उसके बाद गाइज मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ गुड वाइब्स का एलोवेरा का मॉइस्चराइज़र, ठीक है। जे मैंने आपको मेरे Purplle हॉल में दिखाया था, अगर आपने वो नहीं देखा तो आप चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। लिंक आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। सो ये भी एक मॉइस्चराइज़र है। सो मैंने दोनों मॉइस्चराइज़र को अच्छे से अपने फेस पे अप्लाई कर लिया है, ठीक है। सो इसे अप्लाई करने के बाद गाइज़ हम अपना यूज़ करेंगे, ठीक है। ये है मेरा शुगर का इल्यूमिनेटिंग मॉइस्चराइज़र। ये ऑप्शनल है गाइज़, अगर आप you know try करना चाहते हो तो लिंक आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अदरवाइज़ ये ऑप्शनल है। ये करता क्या है कि आपके स्किन में एक इल्यूमिनेटिंग इफेक्ट देता है, ठीक है। आपके फेस को एक ग्लोइंग बनाने में हेल्प करता है, ठीक है। सो गाइज़ इसमें आपको फोर शेड मिल जाएंगे, ठीक है। आप अपनी स्किन टोन के हिसाब से अपनी शेड को बाय कर सकते हैं, ठीक है। मेरे पास है शेड नंबर टू एंड मेरी स्किन टोन मीडियम है, ठीक है। सो गाइज़ उसके बाद मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ ब्लू हेवन का प्राइमर। ये बहुत ही सही वाला प्राइमर है, अगर आप बिगनर हो या फिर अभी अभी आपने मेकअप करना स्टार्ट किया है, सो बहुत ही सही वाला प्राइमर है, सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर है। सो आप डेफिनेटली इसे चेक कर सकते हैं, ठीक है। Purplle पे आपको मिल जाएगा। सो गाइज उसके बाद यूज़ कर रही हूँ मैं पॉन्ड्स की बीबी क्रीम। अगर आप चाहो तो आप फाउंडेशन भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। मेरे फेस पे इतने ज़्यादा स्कार्स वगैरह नहीं है, ठीक है। सो इसलिए मैं बीबी क्रीम से ही अपना सारा मेकअप करती हूँ, ठीक है। सो ये पॉन्ड्स की है, बहुत ही अच्छी है, ठीक कवरेज प्रोवाइड कर देती है, ठीक है। आपको मीडियम कवरेज मिल जाती है, इसमें आपको दो शेड मिल जाएंगे। सो इसका लिंक एंड Purplle का लिंक आपको नीचे दे रखा है, सो वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। सो गाइज़ उसके बाद हम यूज़ करेंगे हमारा कॉम्पैक्ट, ठीक है। आपके पास जो है वो यूज़ कर सकते हो। मेरे पास है ये फेसेस कनाडा का, मैं अपनी हर एक वीडियो में इसे यूज़ करती हूँ, बहुत ही सही वाला कॉम्पैक्ट है, ठीक है। एंड ये भी मैंने Purplle से ही बाय किया था, सो लिंक आपको नीचे दे ही रखा है। इसे मैं अपने पूरे फेस पे अच्छे से अप्लाई कर रही हूँ, ठीक है, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हो। सो गाइज उसके बाद हम अपने फेस की कंटूरिंग करेंगे, ठीक है। कंटूरिंग के लिए मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ स्टे क्वर्की की ये पैलेट है, ठीक है। इसमें आपको तीन शेड मिल जाएंगे, concealer, contouring and colour corrector, ठीक है। So concealer and colour colour corrector तो मैं इतना ज़्यादा यूज़ नहीं करती हूँ, सो इसमें इसमें जस्ट कंटूरिंग ही करती हूँ। सो ये गाइज क्रीम बेस्ड प्रोडक्ट है, ठीक है। सो विंटर्स में भी आपको मेनली क्रीम बेस्ड प्रोडक्ट ही ज़्यादा यूज़ करने चाहिए, ठीक है। सो अभी मैं अपनी फेस की कंटूरिंग कर रही हूँ। गाइज़ अगर हम cream based product you know use करेंगे तो हमारे फेस में जो भी हम मेकअप करेंगे, ठीक है, वो केकी सा नहीं लगेगा, क्योंकि विंटर्स में हमारी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई होती है, ठीक है। सो उसके बाद गाइज़ मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ अगेन स्टे क्वर्की का लूज़ पाउडर, ठीक है। आप इसे पूरे फेस को सेट करने के लिए, अपने मेकअप को सेट करने के लिए भी इसे यूज़ कर सकते हो, बट मैं इसे सिंपली बेकिंग के लिए यूज़ करती हूँ, ठीक है। इसका जो शेड है वो वाइट कलर का है, ठीक है।
अगर आप चाहो तो अपने पूरे फेस को सेट करने के लिए भी आप इसे यूज़ कर सकते हो। सो, अभी हम अपना आई makeup करेंगे ठीक है। सो, सबसे पहले मैं यहाँ पे कंसीलर लगा रही हूँ। कंसीलर मैंने एन बाय बे का यूज़ किया है। आपके पास जो है वो यूज़ कर सकते हैं ठीक है। सो गाइज़ ये देखिए मैंने कंसीलर अप्लाई कर लिया है ब्लेंड कर लिया है ठीक है। अभी मैं इसे बेक कर रही हूँ। सो बेकिंग के लिए आप कोई भी पाउडर यूज़ कर सकते हो बेबी पाउडर भी यूज़ कर सकते हो अगर आपके पास नहीं है ठीक है। सो, इसे लगाने के बाद हम अपना आई makeup करेंगे। सो, इस आई शेडो से मैं ये पिंक कलर चूज़ कर रही हूँ ठीक है। इसके साथ मैं अपनी क्रीज़ को अच्छे से सेट करूँगी। जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हो आज मैं आपके साथ पिंक एंड ग्रीन कलर के कॉम्बिनेशन में एक आई makeup करूँगी। I hope आपको अच्छा लगेगा अच्छा लगेगा प्लीज़ वीडियो को like ज़रूर कर देना ठीक है। सो, कुछ इस टाइप का पिंक है ये बेबी पिंक कलर है ठीक है। सो, कुछ इस टाइप का। सो, अभी हम करेंगे कट क्रीज ठीक है। अगर आप चाहो तो सिंपली आप ग्रीन कलर भी अप्लाई कर सकते हो बट मैं यहाँ से थोड़ा सा अपनी आइज़ को एक डिफरेंट लुक देना चाहती हूँ तो इसलिए मैंने अपनी आइज़ को हाफ़ आइज़ को कट कर लिया ठीक है। अगर आप चाहो आप मिडल कट भी कर सकते हो अगर आप चाहो तो आप फुल कट भी कर सकते हो ठीक है। अदरवाइज़ आप ऐसे हाफ़ कट भी कर सकते हो जैसे आपकी रिक्वायरमेंट हो आप वैसे अपना आई makeup कर सकते हो ठीक है। सो, यहाँ पे गाइज मैंने ये देखिए कट कर लिया है। सो, अभी मैं अप्लाई कर रही हूँ इसके ऊपर ये ग्रीन शेड ठीक है। गाइज अगर आप चाहो तो आप फिंगर की हेल्प से भी इसे अप्लाई कर सकते हो ठीक है आई शेडो को। आ, अगर आप ब्रश के साथ कंफर्टेबल हो तो आप ब्रश के साथ भी कर सकते हो ठीक है। लेकिन जब आप ब्रश के साथ कर रहे होगे तो आपको ऐसे you know dab dab करके ही पूरे कलर को प्लेस करना होगा। अगर आप ड्रैग कर दोगे तो ड्रैग करने के साथ आपका जो कंसीलर है वो भी फेड हो जाएगा एंड आपकी I look वो भी अच्छे से निखर के नहीं आएगी ठीक है। सो, अगर आप कंफर्टेबल नहीं हो ब्रश के साथ तो आप सिंपली अपनी फिंगर्स को यूज़ कर सकते हो ठीक है। सो, ये देखिए गाइज मैंने अपनी दोनों आइज़ पे इसे अच्छे से प्लेस कर लिया है ठीक है। सो, अभी मैं दोबारा से ब्लेंडिंग ब्रश ले रही हूँ और उस पर मैंने ये लिया है थोड़ा डार्क पिंक शेड ठीक है। सो अभी मैं ग्रीन एंड पिंक कलर को अच्छे से दोनों को मिक्स कर रही हूँ ताकि you know दोनों के जो एजेस हैं वो अच्छे से एकदम से ब्लेंड हो जाएं ठीक है एक दूसरे में एंड you know एक सिमिलर सी लुक आए हमारी आई की ठीक है। सो कुछ इस टाइप से मैं इन दोनों को अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। सो ब्लेंडिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है गाइज अगर आप कोई भी कर रहे हो ठीक है, फाउंडेशन किया है, कंसीलर की है, आई शेडो किया है, किसी भी की है, ब्लेंडिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। सो गाइज उसके बाद मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ ये ग्रीन कलर ठीक है। अगर आप चाहो तो आप पिंक कलर को स्मज कर सकते हो या फिर आप ग्रीन कलर को स्मज कर सकते हो। सो गाइज उसके बाद हम यूज़ कर रहे हैं हमारा आईलाइनर। आईलाइनर आप अपने मनपसंद से हिसाब से बना सकते हो, जैसा भी आपको आईलाइनर पसंद है, विंग वाला, विदाउट विंग ठीक है। सो यहाँ पे मैं हल्का सा विंग निकाल रही हूँ ठीक है, because मेरी आइज़ थोड़ी सी मोटी हैं सो मुझे आईलाइनर लगाना ही पसंद नहीं है। सो मैं हल्का सा विंग लगा रही हूँ यहाँ पे। एंड ये स्टेको अक्की का आईलाइनर है, अगर आप चेक करना चाहते हो तो आप डेफिनेटली इसे बाय कर सकते हो, बहुत ही सही वाला आईलाइनर है ठीक है।
सो गाइस ये देखिए मैंने अप्लाई कर लिया है आईलाइनर। उसके बाद मैं बेकिंग को रिमूव कर रही हूँ, ठीक है। जो हमने बेकिंग की थी तो उसे हम अच्छे से रिमूव कर देंगे। सो गाइज़ जैसे कि हमें पता है कि हमारा बेस मेकअप कंप्लीट था, ठीक है। तो अब हम मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे ब्लश, ठीक है। ये ब्लश वेट एंड वाइट का है। सो गाइज़ हमारी आइज़ का जो you know eyes का हमारा मेकअप है बहुत ज़्यादा लाउड है, ठीक है। दो डिफरेंट डार्क कलर हमने यूज़ किए हैं, सो इसलिए मैंने ब्लश को हल्का सा ही रखा है, मे बी आपको वीडियो में दिखे भी ना। सो, अगर आपको ज़्यादा लगाना पसंद है तो आप ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हो। सो, उसके बाद गाइज़ मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ हाईलाइटर, ठीक है। ब्लश एंड हाईलाइटर गाइज़ दोनों ही आ, मैंने Purplle से बाय किए हैं, दोनों ही वेट एंड वाइट के हैं, ठीक है। सो ऑफ कैमरा गाइज मैंने अपना mascara and false lashes apply कर लिए थे, तो अभी मैं यूज़ कर रही हूँ ये रेड कलर की लिपस्टिक। सो गाइज ये है स्टे को अक्की की, ठीक है। मैंने बहुत सारी लिपस्टिक बाय की थी स्टे को अक्की की, उन सब का रिव्यू मेरे चैनल पे अपलोडेड है। अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो आप चेकआउट कर लेना, ठीक है। लिंक आपको मिल जाएगा। सो उसके बाद गाइज मैं जे ज्वेलरी बेयर कर, कर रही हूँ, ठीक है। सो ये देखिए मेरी final look. So guys hair style आप अपने मनपसंद से बना सकते हैं, ठीक है, जैसा आपको अच्छा लगे। सो कुछ इस तरह के हमारी जो लुक है, वेडिंग लुक है, बन के रेडी होती है। सो जो गाइज़ मैंने चोकर सेट पहना है वो है मीशो का, ठीक है। सो गाइज़ इस सेट में आपको डिफरेंट कलर मिल जाएंगे, ठीक है। मल्टी कलर भी आपको मिल जाएगा, जैसे आपकी रिक्वायरमेंट हो आप बाय कर सकते हो, ठीक है। सो ये मीशो का है एंड ये थी मेरी वीडियो गाइज़। I hope आपको ये लुक अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को like जरूर कर देना। मेरे चैनल पे नहीं हो तो please subscribe to my channel and साथ ही बेल आइकन को भी हिट करना ताकि आपको मेरी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। एंड गाइज आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, ठीक है। इंस्टाग्राम हैंडल आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। And thank you so much guys watching my video, thank you. And please नए हो तो subscribe जरूर कर लेना एंड साथ ही बेल आइकन को भी हिट कर लेना, ठीक है। Okay bye guys.